नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल पर। और आज की ये वीडियो बहुत इम्पोर्टेंट है उन सभी के लिए जो बार-बार कमेंट कर रहे हैं और instagram पर भी मुझसे पूछ रहे हैं कि मेरे गुरु पर्वत पर मछली का चिन्ह है, मेरे शनि पर्वत पर अ, मछली का चिन्ह है। तो आज आपके सारे डाउट्स को मैं क्लियर करूँगा। साथ-साथ आपके क्या डाउट्स हैं आप मुझसे instagram पे पूछ सकते हैं और अगर एनालिसिस कराना चाहते हैं तो व्हाट्सएप कर सकते हैं, instagram पे भी जा सकते हैं। एनालिसिस पेड होते हैं, इस बात का ध्यान रखना है आपको। और साथ-साथ आपको एक चीज़ और मैं बताना चाह रहा था कि हमारा टेलीग्राम का एक ग्रुप चलता है या कहूँ चैनल चलता है, जहाँ पर मैं आप लोगों को डेली का पंचांग और डेली का राशिफल प्रोवाइड कराता हूँ। साथ-साथ में जो लोग न्यूमरोलॉजी या palmistry सीखना चाहते हैं उनको नोट्स भी वहाँ पे प्रोवाइड कराता हूँ। तो आज ही आप उसे ज्वाइन कीजिएगा, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। तो पहली बात हम यहाँ पर ये करते हैं कि जो fish sign होता है, देखिए fish sign यानी कि मछली का चिन्ह आपके लिए बहुत सफलता और धनवान चिन्ह होता है वो। मतलब अगर वो किसी के हाथ में है और वो कहीं पर भी है तो उसके जो परिणाम आपको मिलते हैं वो लगभग लगभग आपको शुभ ही मिलते हैं। मेन मेन ग्रहों पर मैं आज बता दूँगा आपको, लेकिन आपको इस बात का ध्यान रखना है कि मछली का चिन्ह होता कैसा है। बहुत सारे लोग इसी चीज़ में कंफ्यूज हो जाते हैं। तो देखिए मछली का जो चिन्ह होता है वो कुछ इस तरह से आपके हाथ पे बनता है। ये खड़ा खड़ा बन सकता है, लेटा हुआ बन सकता है, उल्टा बन सकता है। ये इस तरीके का बनता है। बहुत सारे लोग इस चिन्ह से भी अपने आप को रिलेट करते हैं, जो कि ये मछली का चिन्ह नहीं है, ये दीप का चिन्ह है। अगर कुछ इस तरीके का चिन्ह भी बन रहा है, देखिए इस तरीके का, तो उसको भी हम कंसिडर कर सकते हैं कि वो मछली का चिन्ह है। जिसमें हल्की सी नोक बन रही है तो हम कह सकते हैं कि वो मछली का चिन्ह है। तो सबसे पहले जो गुरु पर्वत होता है उसके ऊपर क्या इसका इम्पैक्ट होता है वो मैं बताऊंगा आपको। लेकिन अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा और सारे नोटिफिकेशंस आपको ऑन कर लेने हैं आज, क्योंकि बहुत सारे इन्फॉर्मेशन आप चूक जाएंगे अगर आप सब्सक्राइब नहीं करेंगे। साथ साथ वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए, क्योंकि ये वीडियो बहुत ज़्यादा आपको आज एक नॉलेज देने वाली है। देखिए अगर मछली का चिन्ह आपके गुरु पर्वत पर है तो वह आपको क्या देता है। गुरु पर्वत जो कि आपकी फर्स्ट फिंगर के नीचे पर्वत पाया जाता है, ऐसे व्यक्ति या ऐसी महिला, यहाँ पर दोनों की बात करूंगा मैं, लेफ्ट हैंड में हो चाहे राइट हैंड में हो, ऐसा व्यक्ति या ऐसी महिला अपने ज्ञान और बुद्धि के बल पर ज़िंदगी को आगे लेकर जाते हैं और पैसे की कमी नहीं होती और उनके अंदर इतनी अच्छी सकारात्मकता होती है या कहूँ पॉजिटिविटी होती है, जिससे उनकी जो मेहनत है वो सकारात्मक रूप से फलती है उनको और उनकी जो सफलता है वो दिन दूनी रात चौगुनी गति से बढ़ती है। ऐसे व्यक्ति, ऐसी महिला जिनके हाथ में fish sign है, वो बहुत ज़्यादा धनवान देखे जाते हैं और अपनी बुद्धि के कौशल से किसी भी समस्या का हल वो करते हुए चलते हैं। ये बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है, आपको समझना चाहिए। लेकिन इसमें एक बात मैं यहाँ पर कहना चाहूँगा कि जो आपका पर्वत है, आपका जो गुरु पर्वत है या शनि पर्वत है या आपका सूर्य पर्वत है या आपका बुध पर्वत है, वह भी आपका उन्नत होना चाहिए। अगर वो, अगर मछली का साइन सिंपल तरीके से भी है तो भी फ़ायदा देगा, लेकिन अगर पर्वत और उन्नत होगा, अच्छी कंडीशन में होगा, तो वो बहुत आपको फ़ायदा देगा। अब अगर आपके यही साइन आपके शनि पर्वत पर है तो ऐसा व्यक्ति जजमेंट में बहुत अच्छा होगा, अनुशासित होगा, ऑर्गेनाइज्ड होगा और ज्योतिष में या जो आपका एरोनॉटिक्स हो गई या आपकी ज्योग्राफी हो गई, इस तरह के जो सब्जेक्ट होते हैं जिसमें कुछ नया रहस्य होता है, वो बहुत अच्छे तरीके से उसमें करेगा। ऐसे व्यक्ति को कभी भी एनिमी परेशान नहीं करते, शत्रु परेशान नहीं करते, हमेशा उनसे मुखी खाते, क्योंकि ऐसे व्यक्ति बहुत दूरदर्शी होते हैं। ऐसे व्यक्ति, ऐसी महिला, उनको पता होता है कि उनके राइवल्स या उनके कॉम्पिटिटिव जो हैं वो क्या कर सकते हैं नेक्स्ट। तो ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट आपके लिए हो जाता है और इनको मतलब फोरसाइटेड मैं कहूँगा, भविष्य के ज्ञाता होते हैं, आदमी की बहुत अच्छी पहचान इनको हो जाती है। तो ये बहुत अच्छा एक इंडिकेशन आपको देखने को मिलता है शनि पर्वत पे। उसके बाद सूर्य पर्वत हमारा आता है। सूर्य पर्वत देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है। शनि और सूर्य अगर आपकी कुंडली में बिल्कुल ठीक-ठीक कंडीशन में चल रहे हैं या आपके हाथ में चल रहे हैं या आपके लूशो ग्रिड में या palmistry में चल रहे हैं, numerology में चल रहे हैं, तो आप मान के चलिए कि बहुत बहुत कुछ मिल जाएगा आपको। और मेहनत तो देखो दोनों ग्रह कराते हैं, मेहनत सारे ग्रह कराते हैं, कोई भी ग्रह आपको बैठा हुए वो खिलाता नहीं है, इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है। सूर्य पर्वत पर अगर आपका है तो ऐसा व्यक्ति बहुत प्रसिद्धि पाता है, बहुत नाम होता है उसका और सरकारी नौकरी तो उसे मिलती ही मिलती है, साथ-साथ उसे सर्वोच्च पद मिलता है, जैसे आईएएस, पीसीएस या अगर आप राजनीति में गए या आप कोई ऐसी सर्विस में गए, आर्मी में आप गए, तो आप बहुत अच्छे ओहदे पर आप जाते हैं। तो ऐसा व्यक्ति जिसके पास सूर्य पर्वत अच्छी कंडीशन में है, साथ-साथ उस पर मछली का चिन्ह है, तो वो बहुत ज़्यादा विश्व में सम्मान पाता है अपनी भाषा के कारण, अपनी प्रेजेंटेशन के कारण, अपनी सहजता के कारण, अपने तेज के कारण। क्योंकि सूर्य क्या देता है आपको? सूर्य आपको तेज देता है। सूर्य कौन है? सूर्य पिता है। तो ये इस तरह से आपको बहुत नेम फेम आपको देता है। अब ये हाथ पे ड्रॉ तो आप अपने आप होता है। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, मैं आपको एक छोटी सी बात बताता हूँ। कई लोगों ने क्या करना स्टार्ट किया है कि सर्जरी करा करा के लाइंस बनवा रहे हैं वो। मैंने बहुत सारे ऐसे लोगों को देखा है। तो इस तरह की चीज़ें आप करते हैं तो उसका कोई फ़ायदा आपको जो है वो होगा नहीं। अब बात करते हैं बुध पर्वत की, कि बुध का जो पर्वत है उस पर क्या हमें रिजल्ट्स यहाँ पर मिलते हैं। देखिए, बुध पर्वत का जो क्रिएटिव बनाता है वो आपको बहुत ज़्यादा, आपको एक्टिंग में अच्छा करता है, आपको आर्ट की तरफ लेके जाता है, आपको कल्चर की तरफ लेके जाता है। ऐसा व्यक्ति प्रसिद्ध होता है, विदेशों में उसको ख्याति मिलती है। ऐसा व्यक्ति बहुत ज़्यादा विदेश यात्राएं भी करता है और उसको धन लाभ भी होता है। वह सिंगर हो सकता है, वो एक्टर हो सकता है, वो एक इंस्ट्रूमेंट बजाने वाला हो सकता है। उसके अंदर कुछ नई ऐसी चीज़ें बाय बर्थ उसको मिलती हैं या उसके अंदर कुछ समय के लिए आती हैं, और जब उसके पास मछली का चिन्ह होता है जिससे उसको प्रसिद्धि बहुत ज़्यादा मिलती है और प्रसिद्धि के साथ-साथ उसको धन बहुत मिलता है। तो मैं ये कह सकता हूँ कि जो चार अभी आप, आप, आपने देखे ये बहुत अच्छे हैं। इसके बाद हम बात करते हैं चंद्र पर्वत की, जो हमारा यहाँ पर आपको मिलता है। चंद्र पर्वत पर अगर आपके मछली का चिन्ह आता है तो ऐसा व्यक्ति काफ़ी हद तक अच्छा रहता है। एक चीज़ मैं यहाँ पर और कहना चाहूँगा बुध के केस में, बुध और चंद्रमा के केस में लगभग लगभग जितना मेरा एक्सपीरियंस है आपको सही मिलता है। बुध के पर्वत में आपस में कम्युनिकेशन स्किल्स भी बहुत अच्छे हो जाते हैं और विवाह बहुत जो है आपका बहुत अच्छा रहता है। चंद्र पर्वत में एक तो क्रिएटिव आप होते हैं, आर्ट कल्चर में प्रसिद्धि आपको प्राप्त होती है, साथ-साथ आप एक तरीके के एक तरीके से जो बिजनेस होता है ना उसमें भी आप बहुत अच्छा यहाँ पर करते हुए दिखाई देते हैं। विदेशों में अगर आप बिजनेस करते हैं तो आपको फ़ायदा होता है। तो बुध पर्वत पर अगर आपके आ, मछली आ गई है तो बहुत अच्छा है, आपको वो सारी चीज़ें मिलेंगी। चंद्र पर्वत पर अगर आ गई हैं तो बिजनेस फॉरेन से आपको बहुत अच्छा दे के जाएगा, आर्ट कल्चर में आपको बहुत अच्छी चीज़ें मिलेंगी। साथ-साथ बुध पर्वत पे अगर आपको पत्नी की सपोर्ट मिल जाए तो आप बहुत अच्छा कर सकते हैं। तो ये दोनों का मिला-जुला ऐसा मेरे को लगता है कि रहता है। और दोनों खैर अलग-अलग ग्रह हैं, लेकिन जो इनका निचोड़ निकल के आता है, जो मेरे एक्सपीरियंसेस हैं, मैं हाथ जब देखता हूँ तो लगभग-लगभग मुझे एक सा ही लगता है। ये मेरी ओपिनियन है, palmistry जो और लोग करते हैं उनकी अलग हो सकती है, इसमें कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। बात करते हैं शुक्र की। शुक्र पर्वत पर अगर आता है तो रोमांटिक किस्म के होते हैं, बहुत प्रभावी होते हैं और आकर्षक होते हैं। उस व्यक्ति का जो आकर्षण होता है बहुत बढ़िया होता है। अट्रैक्शन जिसे कहते हैं ना, अट्रैक्शन, लॉ ऑफ अट्रैक्शन जिसे आप कह सकते हैं, वो आपको देखने को मिल सकता है। ये सेलिब्रिटी पक्का बनते हैं। इनके अंदर भी वो गुण पाए जाते हैं, एक्टर सिंगर वाले सारे गुण उनके अंदर होते हैं। साथ-साथ ये रोमांटिक चीज़ों में बहुत आगे होते हैं और अपनी बात को, अपनी इनकी जो प्रेजेंटेशन होती है वो बहुत ही बढ़िया आपको देखने को मिलती है।
अगर आपकी राहु पर यहाँ पर है तो क्या होगा? देखिए, राहु पर होगा तो यहाँ पर अगेन अगर आपकी भाग्य रेखा के साथ मिलके चल रहा है तो बहुत अच्छा आपको पैसा देके जाएगा, पैसा ठहरेगा आपके पास और आपकी इन्वेस्टमेंट्स जो हैं वो काफ़ी बेहतर यहाँ पर होती हुई आपको दिखाई देंगी अगर यहाँ पर मछली का चिन्ह आपके आ जाता है तो। उसी तरह से अगर आपके मंगल पर आ जाता है, ये मंगल का क्षेत्र होता है, मंगल पर अगर आ जाता है, मंगल ग्रह उत्तेजना से भरा हुआ होता है, तो ऐसा व्यक्ति कई बार उत्तेजना में जल्दबाजी में पैसा लगाता है, जल्दबाजी में पैसा लगाता है, लेकिन उसको सपोर्ट मिलती है, उसको शॉर्ट टर्म्स में काफ़ी अच्छे गेन्स मिल जाते हैं। यानी कि जैसे शेयर मार्केट हो गया, स्टॉक मार्केट हो गया, इस तरह के, के जो पैसे वो लगाते हैं तो उसमें उनको रैपिडली फ़ायदा जो है होता जाता है। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा फ़ायदा जो होता है वो केतु पे होता है। केतु आपका यहाँ पाया जाता है, मणिबंध के आसपास केतु का ये इलाका होता है। देखिए, सबसे अच्छा फ़ायदा यहीं पे मिलता है इसका। अगर मणिबंध रेखाओं के ऊपर के जो है, अगर आपकी मछली का चिन्ह बना हुआ है तो धार्मिक आध्यात्मिक प्रवृत्ति आपके अंदर होगी। साथ-साथ आप जिस जहाँ पे भी जाएंगे आपको वहाँ पर लाभ होगा, वहाँ पर आपका आ, बहुत नाम होगा और आपको पद प्रतिष्ठा बहुत अच्छे तरीके से मिलेगी। और यहीं से अगर भाग्य रेखा निकल रही है तो बहुत ही बढ़िया है, मतलब क्या कहने फिर तो मैं कहूँगा कि आपको इतना लाभ होगा, आप इतना धन कमाएंगे जिसकी कोई हिसाब किताब ही नहीं होगा। बहुत अच्छा ये रहता है। अगर उल्टा बना हुआ है ये तो आपको आ, देरी से मिलेंगे, आपके जो परिणाम हैं वो देरी से मिलेंगे। जितने भी मैंने आपको बताए इंडिकेशंस, उसमें अगर थोड़ा उल्टा है तो परिणाम आपको मिलेंगे, लेकिन थोड़ा सा आपको लेट आपको हो सकता है। तो मुझे लगता है आपको आज काफ़ी कुछ नॉलेज मिल गई होगी आ, मछली के साइन के बारे में। आपको ये वीडियो कैसी लगी मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि आपके कमेंट बहुत ज़्यादा बहुमूल्य मेरे लिए होते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। नई वीडियो में मुलाकात होगी। राशिफल दे रहा हूँ मैं आप लोगों को, आप उसको देखिए और इस तरह मेरे साथ बने रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका।